अतुल की नादानी का वाला चैप्टर का हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने यहाँ दिया है, माँ ने अतुल से क्या कहा और क्यों? तो आंसर हम लोग यहाँ पर देखेंगे। जब शेखर ने माँ के, यहाँ पर उनके जगह पर माँ के, जब शेखर से आगे यहाँ जब जोड़ेंगे हम लोग, जब शेखर ने माँ के पैर छूकर प्रणाम किया तो वे तुरंत अतुल को देखकर बोली, अरे अतुल, कुछ सीख शेखर से, कैसे बड़ों का सम्मान करना चाहिए। तो ये माँ ने ये कहा और क्यों कहा, तो क्यों का आंसर ये लिखना है कि माँ भी, माँ चाहती थी कि अतुल भी शेखर के समान एक अच्छा और व्यवहार कुशल बालक बने। अब हम लोग सेकंड में आएंगे। सेकंड क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। शेखर को सभी से आशीर्वाद क्यों मिला? शेखर को सबों से आशीर्वाद इसलिए मिला कि वह एक व्यवहार कुशल बच्चा था और बड़ों का सम्मान करना जानता था। जब शेखर अतुल के घर गया तो उसने अतुल के दादा दादी के पांव छुए और दादी जी ने, दादाजी ने हंसते हुए उसकी पीठ ठोकी। दादी जी ने आशीर्वाद की झड़ी लगा दी क्योंकि शेखर ने उनका सम्मान किया था और उनके पैर छू करके उनके आशीर्वाद को लेने का कार्य किया था, इसलिए उसे आशीर्वाद मिला था। तो बड़ों का सम्मान करने से बच्चों को हमेशा आशीर्वाद मिलता है, यानी छोटों को आशीर्वाद मिलता है। अब हम थर्ड वाले में आएंगे। ये हमारा दोनों शॉर्ट आंसर्स था, शॉर्ट क्वेश्चन। यहाँ शेखर तथा अतुल का व्यवहार कैसा था, यहाँ पर आंसर थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। तो थर्ड वाला में, क्योंकि दोनों का व्यवहार बताना है हमें, तो सबसे पहले शेखर का अभी हम रहने दे रहे हैं, अतुल वाले से। अतुल का दुर्व्यवहार सभी को खटकता था।
अतुल अक्सर पशु पक्षियों को सताता तो कभी छोटे बच्चों को तंग करता था। यही नहीं, वह बड़ों का कहना भी नहीं मानता था। लेकिन शेखर का व्यवहार बिल्कुल अलग था। शेखर व्यवहार कुशल बच्चा था और वह बड़ों का सम्मान करता था, सबों से प्यार से बोलता था। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, सबों से प्यार से बात कर बोलता था, दूसरे के सबके कामों में हाथ बटाता था और जानवरों के साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं करता था। तो ये गुण शेखर के थे। अब हम आएँगे, शेखर ने अतुल को क्या समझाया, विस्तार से लिखो। तो इसका आंसर हम लोग को कॉपी बुक में ही मिल जाएगा। यहाँ हम लोग देखेंगे, उसने उसने की जगह पर हम हटा करके शेखर ने बड़े ही धैर्य से उसे हटा करके अतुल लिखेंगे, अतुल को समझाया। देखो दोस्त, तुम थोड़ी सी समझदारी से अगर काम लो तो हो सकता है कि तुम में भी सुधार आ जाए। मैं ज़्यादा कुछ नहीं करता, बस सबसे प्यार से बोलता हूँ, सबके कामों में हाथ बटाता हूँ। इन सब काम में मुझे अच्छा लगता है और किसी काम को करने में बुराई भी क्या है। मम्मी पापा का कहना मानता हूँ, बिना किसी बात पर ना हंसता हूँ ना बोलता हूँ। जानवरों के साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं करता। बस धीरे धीरे तुम भी करने लगो तो ये तुम्हारी आदत में आ जाएगा, फिर सब तुम्हें भी प्यार करने लगेंगे। चलो आज के लिए इतना, अब कल मिलेंगे। ध्यान रखना, सबका कहना मानना, बड़ बड़ मत करना। तो ये बातें उसे समझाया, शेखर के द्वारा समझाया जाता है। लास्ट वाला क्वेश्चन है यहाँ पे, खेलते समय कौन सी घटना घटी, वर्णन करो। तो यहाँ पर खेल वाली घटना का वर्णन करना है। तो टोटल हम लोग का फाइव क्वेश्चन है। फिफ्थ वाला क्वेश्चन को हम मैंने सेकंड में ही करवा दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा, शेखर और अतुल पार्क में पहुंचकर खेलने लगे, लेकिन अतुल का मन खेल में नहीं लग रहा था। वह अनमने मन से फुटबॉल पर पैर मारता रहा। अचानक उसका पैर बॉल की जगह पत्थर से टकरा गया और वह मुँह के बल गिर, ज़मीन पर गिर पड़ा। उसने चारों ओर नज़र घुमाई कि कोई उसे आकर उठाए, लेकिन किसी का भी ध्यान उसकी तरफ़ नहीं गया। मोहन और रमेश वहीं खेल रहे थे, उसे देखकर आगे चले गए। अतुल को रोना आ रहा था कि तभी शेखर ने उसका कंधा पकड़कर उठाया और उसके कपड़ों से मिट्टी झाड़ने लगा। वह उसके पैरों पर ध्यान से देखने लगा, कहीं कोई चोट तो नहीं आई। अतुल ने भी झुककर पैरों की तरफ़ देखा। बस थोड़ी सी खरोच के अलावा ज़्यादा चोट नहीं लगी थी, लेकिन अतुल को एहसास हो गया कि उसकी मदद को आज कोई नहीं आया, केवल शेखर ही उसका सहारा बना। तो ये घटना घटी थी, इस, इसका वर्णन करोगे। तो क्वेश्चन आंसर्स हम लोग का कंप्लीट हो गया है। अब अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर व्या, व्याकरण का चैप्टर करेंगे।